Good morning good morning आज हम डीएलएड सेकेंड सेमेस्टर में फाउंडेशन कोर्स में प्रश्न पत्र सप्तम यूनिट फोर्थ में पढ़ाएँगे परोक्ष विधि, व्याकरण अध्ययन की परोक्ष विधि। इससे पहले हमने वो प्रत्यक्ष विधि के बारे में अध्ययन किया था। तो हमने बताया था कि व्याकरण शिक्षण की दो विधियाँ मुख्य रूप से हर्बर्टी प्रणाली के अंतर्गत प्रयोग में लाई जाती हैं। तो पहला आगमन विधि और दूसरा निगमन विधि। तो आगमन विधि में हमने बताया था कि इसमें पहले उदाहरण दिए जाते हैं और निगमन में पहले नियम बताया जाता है। तो आगमन में जैसे होता क्या है कि कोई मॉडल प्रस्तुत किया जाता है, चित्र चित्र दिखा करके किसी जैसे कुछ पढ़ाया जा रहा है तो उसमें एक मॉडल दिखाया जाता है, चित्र दिखाया जाता है, तमाम प्रकार के मॉडल दिखाए जाते हैं। तो लेकिन निगमन विधि में ऐसा नहीं होता है, पहले नियम तब उदाहरण बताए जाते हैं। तो नि, निगमन विधि को हम परोक्ष विधि के नाम से भी जानते हैं। तो दोनों अलग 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 से हम पढ़ते हैं। जैसे आगमन विधि को हम अलग ढंग से पढ़ते हैं, निगमन को अलग ढंग से पढ़ते हैं। तो दोनों विधियाँ अलग ढंग से जब पढ़ेंगे तो प्राचीन मानी जाती हैं, लेकिन जब उनको संयुक्त रूप से हम देखते हैं या उसके द्वारा अध्ययन करते हैं तो वो आधुनिक विधियाँ कही जाती हैं, जब दोनों संयुक्त रूप से अध्ययन किया जाता है। तो सबसे पहले इसमें किया क्या जाता है, नियम बता करके तब उदाहरण दिया जाता है। तो इस विधि में व्याकरण के नियम तथा सिद्धांत से छात्रों को पहले परिचित कराया जाता है, उसके बाद उस नियम या सिद्धांत या परिभाषा का प्रयोग बताया जाता है। इस प्रकार निगमन या परोक्ष विधि में, वैसे परोक्ष का अर्थ होता है जो आँखों के सामने ना हो, जो आँखों से ओझल हो, जो आँखों के सामने उपस्थित ना हो, जिसको गैर हाजिर कहते हैं।
तो ये परोक्ष का मतलब होता है। तो एग्ज़ाम्पल के आधार पर अगर देखा जाए तो छात्रों को पहले नियम बताया जाता है कि शरीर के जिस अंग में विकार हो, उस अंग में तृतीया विभक्ति का प्रयोग होता है। उसके बाद उसके सामने उदाहरण प्रस्तुत किए जाते हैं। जैसे क्या है, महेशा नेत्रेण काणः अस्ति। संस्कृत शब्द है, संस्कृत का ही व्याकरण है। तो परोक्ष विधि को स्पष्ट करते हुए लंदन ने एक परिभाषा बताई, उस परिभाषा का सारांश बताया। उन्होंने लिखा कि परोक्ष विधि द्वारा सर्वप्रथम परिभाषा या सिद्धांत या नियम सिखाया जाता है। उसके बाद सावधानी पूर्वक उसके अर्थ की व्याख्या की जाती है और अंत में तथ्यों का प्रयोग करके उसे पूर्ण रूप से प्रस्तुत किया जाता है। व्याकरण की परोक्ष विधि में कुछ चरणों के क्रम का अनुसरण किया जाता है। ये नियम है, स्पष्टीकरण है, उदाहरण एवं प्रस्तुतिकरण कैसे उसको प्रस्तुत करना है। उदाहरण दिया जा रहा है तो कैसे उसे प्रस्तुतिकरण उसकी करना है। फिर निरीक्षण किया जाता है। निरीक्षण और परीक्षण दोनों की आवश्यकता होती है इसमें। तो ये तो हुआ परोक्ष विधि के बारे में कि ये आँखों के सामने जो चीज़ ना दिखाई दे वो परोक्ष है, और इससे पहले जो प्रत्यक्ष पढ़ाया गया तो वो आँखों के सामने दिखाई देता है। मॉडल हमने बताया। इसमें हिंदी में फर्स्ट सेमेस्टर में आप लोग पढ़े हैं, वो आगमन निगमन विधि में पढ़ाया था, तो एक बार उसको ज़रा देख लीजिएगा तो समझ में आ जाएगा। सारी चीज़ें वही हैं, कुछ अलग से नहीं दिया गया है। तो अब हम देखेंगे व्याकरण अध्ययन की परोक्ष विधि की विशेषता क्या है। इसकी निम्नलिखित विशेषताएं हैं। नंबर एक है कि परोक्ष विधि व्याकरण शिक्षण की दृष्टि से एक महत्वपूर्ण विधि मानी जाती है। दूसरी चीज़ है कि यह प्रत्यक्ष विधि की ही पूरक है, मतलब दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, मतलब उसके बगैर वो नहीं रह सकता, उसके बगैर वो नहीं रह सकता। तो इसमें होता क्या है, प्रत्यक्ष विधि, सॉरी, ये परोक्ष विधि में जो भी शिक्षण कार्य कराए जाते हैं वो उच्च कक्षाओं में करवाए जाते हैं। जैसे इंटरमीडिएट स्तर के, माध्यमिक स्तर के कक्षाओं में कराए जाते हैं। तीसरी चीज़ है कि इस विधि के माध्यम से छात्र व्याकरणों के नियम को सरलतापूर्वक समझ लेते हैं। चौथा पॉइंट है, शिक्षक को भी अधिक श्रम नहीं करना पड़ता है। पांचवा चीज़ है, प्रत्यक्ष विधि की तरह परोक्ष विधि भी दोषयुक्त नहीं है। मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर दोनों आधारित हैं, तो इसलिए दोनों की आवश्यकता शिक्षण कार्य में होती है। अगला पॉइंट बताया कि इसमें छात्रों को पूर्ण या स्पष्ट ज्ञान प्राप्त नहीं हो पाता है, विशेषता है इसकी। जब नियम बताया जाएगा तो आधे छात्र क्या होंगे, नियम को फॉलो नहीं कर पाएंगे। कोई मॉडल छोटे बच्चों को पढ़ाना है ना, तो पहले हम कोई मॉडल प्रस्तुत करते हैं बच्चे आसानी से सीख जाते हैं। तो ये बेटर तो आगमन विधि ही मानी जाती है जो प्रत्यक्ष है। अगला पॉइंट है, छात्र रटने की प्रवृत्ति से ग्रसित हो जाते हैं, मतलब परेशान रहते हैं, परेशानी उठाना पड़ता है। अगला पॉइंट है कि यह विधि निम्न माध्यमिक स्तर के छात्रों की तर्क शक्ति एवं विचार शक्ति का विकास करने में असमर्थ है। लास्ट पॉइंट इसमें है कि इस विधि में छात्र सक्रिय कम हो जाते हैं। जैसे आगमन विधि में क्या है कि जब कोई मॉडल प्रस्तुत किया जाता है, चित्र दिखाया जाता है, कुछ फिगर बना करके दिखाया जाता है, तो उसमें छात्र सक्रिय रूप से देखते हैं। टीचर जैसे ब्लैक बोर्ड पर या फिर कोई मानचित्र दिखाते हैं तो बच्चे वो सक्रिय रूप से ध्यान देते हैं। लेकिन इसमें केवल जब मुंह से नियम बताए जाते हैं तो बच्चे कम इंटरेस्ट लेते हैं। Thank you.